Hello dear children, welcome to my maths class. Put the date first. बच्चों आपको पहले डेट लिखना है और देखिए आज क्या लिखना है, राइट काउंटिंग वन टू थर्टी। तो आपको काउंटिंग तो आता ही लिखना है, वन टू ट्वेंटी आप लोग लिख चुके हैं। तो वे ऑफ राइटिंग का यूज़ करते हुए आप काउंटिंग लिखिएगा। और जब भी आप सेवन लिखिएगा तो फॉरवर्ड करके स्लैंटिंग कीजिएगा, स्ट्रेट नहीं खींचना है। और एट में आप लोग को गलती नहीं करना है। कैसे लिखना है, आपको हाफ सर्कल इधर से देना है, then right half circle, then go up, दो लड्डू नहीं बिठाना है। और उसी तरह नाइन में आप लोग क्या करते हैं, अप टू डाउन करके हाफ सर्कल कर देते हैं, ये गलत है। आपको फुल सर्कल करते हुए ही अप टू डाउन करना है, ठीक है, नाइन में। और जब टेन लिखेगा, वन और ज़ीरो का साइज़ सेम होना चाहिए। कोई कोई आप लोग वन को बड़ा लिखते हैं और ज़ीरो को छोटा कर देते हैं। और आज मैं एक नए तरीके से आपको काउंटिंग लिखना सिखाऊंगी। कैसे लिखना है, बहुत इजी है। वन टू टेन आपको आ गया अच्छी तरह से। फिर फिंगर डिस्टेंस लेके यहाँ पे आप इलेवन कैसे लिखिएगा, वन आपको लिखते रहना है, ठीक है। इलेवन में आपको वन लिखते रहना है और यहाँ से वन को ले लेना है। तो वन को यहाँ से लीजिएगा तो क्या हो गया, वन वन इलेवन। फिर हम लोग वन को लिखेंगे और टू को हम लोग यहाँ से लेंगे तो ट्वेल्व हो गया। उसी तरह फिर वन लिखेंगे, यहाँ से थ्री को लिखेंगे, क्या हो गया, थर्टीन। फिर हम लोग यहाँ से फोर को लेंगे तो वन फोर फोर्टीन हो गया। अगेन फिर वन लिखेंगे और यहाँ से फाइव को ले लेंगे तो वन फाइव फिफ्टीन। उसी तरह फिर वन को लेंगे और यहाँ से सिक्स को ले लेंगे तो सिक्सटीन। अगेन फिर वन लिखेंगे और सेवन को हम लोग यहाँ से ले लिए तो सेवनटीन। उसी तरह वन लिखेंगे और एट को ले लेंगे तो एटीन। अगेन वन लिखेंगे और नाइन को ले लेंगे तो नाइनटीन। अब वन के बाद क्या होता है, टू। नाइनटीन के बाद क्या होता है, टू। तो टू लिखेंगे फिर ज़ीरो कर देंगे तो ट्वेंटी हो गया। अब हम लोग लिखेंगे आज ट्वेंटी से थर्टी तक। तो चलिए ट्वेंटी वन टू, अब हम लोग यहाँ टू लिखेंगे और वन को यहाँ से ले लेंगे ट्वेंटी वन। फिर यहाँ टू लिखेंगे और टू को ले लेंगे तो ट्वेंटी टू। फिर टू लिखेंगे और थ्री को ले लेंगे तो ट्वेंटी थ्री। फिर इसी तरह टू फोर को ले लेंगे ट्वेंटी फोर। फिर टू लिखेंगे फाइव को ले लेंगे तो ट्वेंटी फाइव। Then again to लिख के सिक्स ले लिए तो ट्वेंटी सिक्स। फिर टू लिख के हम लोग सेवन को ले लिए तो ट्वेंटी सेवन। टू लिख के एट ले लिए तो ट्वेंटी एट। उसी तरह टू के साथ नाइन को ले लिए ट्वेंटी नाइन। और टू के बाद क्या होता है, थ्री, तो थ्री ज़ीरो थर्टी। तो बच्चों आपको यहाँ और two times twenty one to thirty सुंदर से maths कॉपी में आपको ये लिखना है। वन टू टेन भी लिखना है, उसी तरह इलेवन टू ट्वेंटी लिखना है और उसके बाद ट्वेंटी वन टू थर्टी को आपको यहाँ थ्री टाइम्स लिख के कंप्लीट कर लेना है। Okay children, bye bye.